हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए जर्मन भौगोलिक चिंतन का वीडियो नंबर टू ला रहा हूँ। इसमें मैं आपको, इससे पहले मैंने आपको रिश्तोफिन के रिश्तोफिन के बारे में बताया था। अब मैं आपको अल्फ्रेड हैटनर अल्फ्रेड हैटनर के बारे में बताऊँगा। उन्होंने GEOGRAPHY में क्या क्या उनके प्रमुख योगदान हैं। तो आइए शुरू करते हैं अल्फ्रेड हैटनर। अल्फ्रेड हैटनर का जन्म 1859 में हुआ था। कब हुआ था? अल्फ्रेड हैटनर का जन्म 1859 में हुआ था। ये 1859 से 1941 इनका ये है डेट है, आप ध्यान रखिएगा। अल्फ्रेड हैटनर प्रधानतः प्राकृतिक एवं प्रादेशिक भूगोलवेत्ता थे। कैसे भूगोलवेत्ता थे? प्राकृतिक एवं प्रादेशिक भूगोलवेत्ता। अल्फ्रेड हैटनर प्रधानतः एक प्राकृतिक एवं प्रादेशिक भूगोलवेत्ता था, a physical and regional geographer. कैसे? फिजिकल एंड रीजनल, फिजिकल और रीजनल ज्योग्राफर थे ये। हैटनर ने भूगोल को एक क्षेत्रीय विवरण विज्ञान, कोरोलॉजिकल साइंस, इससे पहले वाली वीडियो में अभी मैंने आपको बताया था रिश्तोफेन ने भी भूगोल को कोरोलॉजिकल साइंस कहा है और हैटनर ने भी भूगोल को कोरोलॉजिकल साइंस कहा है। तो यू डोंट कंफ्यूज, आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। अगर कभी क्वेश्चन में पूछा जाता है कि किसने भूगोल को कोरोलॉजिकल साइंस कहा है तो आप हैटनर को ही टिक लगाएगा, क्योंकि ये प्रश्न यूजीसी नेट में आया था और रिश्तोफेन और हैटनर दोनों ही ऑप्शन में थे। रिश्तोफेन भी था और हैटनर भी था, लेकिन यूजीसी जो आंसर की थी उसमें हैटनर को टिक माना था, तो आप भी हैटनर को ही टिक लगाइएगा। बुक में तो दोनों ही दिए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हैटनर बीसवीं शताब्दी का अग्रणी भौगोलिक विधि तंत्र विशेषज्ञ था, मैथडोलॉजिस्ट था, मैथडोलॉजिस्ट था, अग्रणी मैथडोलॉजिस्ट था। हैटनर बीसवीं शताब्दी का अग्रणी मैथडोलॉजिस्ट था। विस्तृत यात्राओं के पश्चात, जिस प्रकार रिश्तोफिन ने विस्तृत यात्रा की थी चीन की, उसी प्रकार अल्फ्रेड हैटनर ने भी बहुत सारी यात्राएं की थी। लिखा है, विस्तृत यात्राओं के पश्चात उन्होंने यूरोप नामक पुस्तक की रचना की जो 1907 में प्रकाशित हुई थी। इनकी बहुत फेमस बुक है ये। इनकी एक और फेमस बुक है, वो अभी बताऊंगा मैं आपको। आगे बढ़ते आगे बढ़ते हैं, इनका दूसरा अगला एस्पेक्ट देखते हैं क्या है। हैटनर भूगोल को आइडियोग्राफिक यानी कि प्रादेशिक आधारित ही विज्ञान मानता था। आइडियोग्राफिक, अगर पूछा जाए आइडियोग्राफिक कौन माना तो हैटनर है। हैटनर भूगोल को आइडियोग्राफिक मानते थे, प्रादेशिक आधारित ही विज्ञान, मतलब वो सिर्फ प्राकृतिक महत्व, प्राकृतिक महत्व तो देते, बहुत देते थे, प्रादेशिक आधारित ही विज्ञान मानते थे। वह कहता था कि भूगोल विषय पृथ्वी के क्षेत्रों का ज्ञान है। मतलब उसने सिर्फ और सिर्फ प्रादेशिक प्रादेशिकता पे ही आधारित विज्ञान माना भूगोल को। उसका ये कहना भी था कि भूगोल विषय पृथ्वी के क्षेत्रों का ज्ञान है, ओनली क्षेत्र रीजन्स रीजन्स का है, क्षेत्रों का ज्ञान है। ये आता भी है पेपरों में, पूछा जाता है किसने कहा पृथ्वी के क्षेत्रों का ज्ञान है भूगोल विषय, तो ये है हैटनर का। उन्होंने अर्ध कुंडे के स्थान पर, उन्होंने अर्ध कुंडे के स्थान पर लैंडर कुंडे, लैंडर कुंडे शब्द का प्रयोग किया। इन्होंने बहुत सारे ऐसे आस्पेक्ट हैं जो इम्पोर्टेंट हैं और जो एग्ज़ाम में आते हैं अक्सर, UGC NET, PGT and universities के एग्ज़ाम में तो पूछे ही जाते हैं। इसलिए आप सब लोग बहुत ध्यान से पूरी वीडियो को देखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपनी तैयारी को ऐसे ही बनाए रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। हैटनर की जो विशेष ख्याति थी, हैटनर की जो विशेष ख्याति थी उसकी ज्योग्राफिकल ऑफ मेथडोलॉजी पर लिखे गए ग्रंथ की थी। ये जो पुस्तक है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बुक है, it is very important book. जो इसकी पहले पुस्तक है यूरोप, उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बुक है ये। Geographical of methodology, geographical of methodology, it is very important book. इसी की वजह से ये प्रसिद्ध हुए थे, इसकी वजह से इनको ख्याति मिली थी सबसे ज़्यादा। तो आप मत भूलिएगा इस पुस्तक को। आइए आगे बढ़ते हैं। हैटनर द्वारा रचित पुस्तकें देखते हैं, उसने कौन-कौन सी पुस्तकों को रचना की है। पहली पुस्तक है उसकी तुलनात्मक प्रादेशिक भूगोल, comparative regional geography, comparative regional geography क्या है नाम है, कंपैरेटिव रीजनल ज्योग्राफी, तुलनात्मक प्रादेशिक भूगोल। उसकी दूसरी पुस्तक है रूस का भूगोल। तीसरी पुस्तक है ज्योग्राफी का its history character and methods, geography का geography its history character and method, geography its history characters and method. Fourth पुस्तक है पृथ्वी पर संस्कृति का प्रसार, पृथ्वी पर संस्कृति का प्रसार। फिफ्थ पुस्तक है Columbian Andes, Columbian Andes. Sixth है इंग्लैंड का संसार पर प्रभुत्व तथा युद्ध, इंग्लैंड का संसार पर प्रभुत्व तथा युद्ध। सातवीं पुस्तक है पृथ्वी के महाद्वीपों की सतह की आकृति, पृथ्वी के महाद्वीपों की सतह की आकृति। तो आप ये जितनी भी बुक है, मैंने इंपॉर्टेंट बुक्स को ही इसमें लिखा है। है तो इसकी बहुत सारी पुस्तकें, लेकिन जो मुझे इंपॉर्टेंट लगी, जो आई हैं एग्जाम में अक्सर, मैंने वही लिखी हैं। तो आप इन बुक्स को तो याद करना ही है, मतलब इन बुक्स को मत भूलिएगा नहीं, इन बुक्स को तो याद करना ही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए एक नोट्स नोट लिखा हुआ है, <coughs> सॉरी, भूगोल को क्षेत्रवर्णी कोरोलॉजी साइंस के रूप में प्रतिपादित करने का श्रेय जर्मनी के दो भूगोलवेत्ताओं रिश्तोफेन और हैटनर को दिया जाता है। देखिए लास्ट में क्लैरिफाई भी कर दिया गया है कि भूगोल को जो कोरोलॉजिकल साइंस है, के रूप में प्रतिपादित करने का श्रेय जर्मन के दो भूगोलवेत्ता हैं, एक नहीं दो भूगोलवेत्ता कौन कौन से हैं, रिश्तोफेन हैं और ये हैटनर हैं। तो आप you don't confuse, please confuse मत होइएगा, ये दोनों ने ही कोरोलॉजिकल साइंस बोला है, लेकिन हैटनर का योगदान ज़्यादा है, इसलिए हैटनर को माना जाता है, ठीक है। Thank you guys and subscribe my channel, share, like, thank you, जय हिंद।